नमस्कार, एक बार फिर से आपका स्वागत है Prince Civil Services के इस यूट्यूब चैनल पर। आज के इस पीटी स्पेशल के वीडियो में हम अपने प्रीवियस सेशन को कंटिन्यू रखेंगे और यहाँ पर हम early medieval इंडिया के कुछ और प्रश्नों का को सॉल्व करेंगे। जैसा कि आपको पता है कि ये PT special series UPSC prelims और अन्य स्टेट पीसीएस की प्रीलिम्स परीक्षाओं को ध्यान में रखकर चलाई जा रही है, जिसमें हम इतिहास को प्रश्नों के माध्यम से एक बार रिवाइज करने का प्रयास कर रहे हैं। इसी क्रम में हमने एंशिएंट हिस्ट्री के लगभग सभी चैप्टरों को अच्छे से कवर कर रखा है और हमने लास्ट सेशन से medieval इंडिया में एंटर किया है, जिसमें हमने early medieval इंडिया के एक वीडियो में कई प्रश्नों को, कई टॉपिक्स को कवर कर लिया था। आज के इस वीडियो में हम उसी को कंटिन्यू करेंगे और इसी के साथ साथ हम इसी के कई और टॉपिक्स को कवर करेंगे, क्योंकि early medieval इंडिया अपने आप में हिस्ट्री का एक बड़ा सेगमेंट है। लगभग 400 से 500 वर्षों का इतिहास है, जिसमें कई घटनाएँ अलग-अलग दृष्टिकोण से अलग-अलग परिप्रेक्ष्य में घटित होती हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं एक नए प्रश्न के साथ, एक नए सेगमेंट के साथ। तो ये पहला प्रश्न आपके सामने आ गया है और बेसिकली ये प्रश्न आपका चोल साम्राज्य यानी संगम काल के बारे में पूछा गया है। निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है और पहला कथन जो आपको दिया है उसमें कहा गया है चोल प्रशासन मंडलम, मंडलम वलनाडु और नाडुओं में विभाजित था। तो कुल मिलाकर अगर हम चोल काल को अगर आपने पढ़ा होगा तो आपको अच्छे से जानकारी होगी कि चोलों का साम्राज्य है वो प्रशासनिक दृष्टिकोण से बहुत सुदृढ़ था और चोल प्रशासन विशेष रूप से लोकल स्तर पर, स्थानीय स्तर पर जो चोल प्रशासन है वो इतिहास का एक अनूठा उदाहरण है। तो ऐसे में चोलों ने अपने साम्राज्य के प्रशासन के दृष्टिकोण से कई भागों में बांटा था। इन्हीं में मंडलम, जो आज के जो हम प्रांत या प्रोविंसेस पढ़ते हैं वही मंडलम कहलाते थे। वलनाडु ये एक तरह से नाडुओं का समूह होता था, जिसको हम आप कह सकते हैं जिला स्तर की चीज। नाडु लगभग लगभग ग्राम के बराबर की संरचना थी और ये ग्राम का ही दूसरा नाम था। तो इस तरह से कई नाडु जो हैं वो मिलकर के एक बलनाडु बनाते थे और ऐसे कई बलनाडु मिलकर के एक मंडलम बनाते थे और यही क्रम बना हुआ था चोल साम्राज्य में। तो ये स्टेटमेंट आपका सही है। अधिकारियों को आमतौर पर राजस्व दायी भूमिदान द्वारा भुगतान दिया जाता था। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं वही सामंती व्यवस्था की एक बार फिर से बात होगी, भूमि अनुदान की बात होगी, जो आपको पता है कि सातवाहन वंश के साथ ही हमको ब्राह्मणों को भूमि अनुदान देने की प्रथा का आरंभ होता हुआ दिखाई पड़ता है। लेकिन अगर हम बात करें चोल साम्राज्य की, तो यहाँ पर आते आते अब ब्राह्मणों के साथ साथ जो अधिकारी वर्ग है, जो राजा की सेवा करने वाला वर्ग है, सरकारी वर्ग कह सकते हैं एक तरह से, वो अब अपनी सैलरी के लिए, अपनी बेसिक कम्युनिटीज के लिए कहीं ना कहीं राजा भूमि को अनुदान करके इस रूप में उस सैलरी को पे कर रहा था। तो यहाँ पर राजस्वदायी भूमि अनुदान की जो बात कर रहा है वो इसी परिप्रेक्ष्य में कर रहा है और ऐसे हमको कई एविडेंस दिखाई भी पड़ते हैं जहाँ पर चोल शासक अपने अधिकारियों को राजस्व के लिए जो है क्या कर रहा है, भूमि का अनुदान कर रहा है, दे रहा है उसे दान में। तो ये बात भी यहाँ पर सही है। दोनों ही कथन चोल प्रशासन के बारे में सही दिए गए हैं, इसलिए आपका उत्तर क्या होगा, सी, एक और दो दोनों ही आपके यहाँ पर सही है। चलिए फटाफट अगले प्रश्न में बढ़ते हैं हम लोग।
अगला प्रश्न आपको फिर से चोल प्रशासन के संदर्भ में ही दिया गया है और उसमें कहा गया है चोल प्रशासन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला स्टेटमेंट आपसे कह रहा है इस आ, इसकी सभाओं को उर और महासभा कहा जाता था। तो बेटा मैंने जैसा आपको बताया लास्ट क्वेश्चन में कि जो चोल प्रशासन है एक अनूठा उदाहरण तो है ही, साथ ही साथ अगर इसके स्थानीय प्रशासन की बात करें, स्थानीय मतलब बहुत छोटे स्तर के प्रशासन की बात करें, लोकल लेवल पर बात करें, तो वहां पर भी प्रशासन में कई नवाचार किए गए थे। अब जैसे कोई गांव है, कोई नाडु है, तो उसमें क्या होगा, दो तरह की सभाओं की स्थापना थी, उर और इसको जो दूसरी वाली है इसको महासभा या सभा भी कहा जाता था। उर जो है बेसिकली उस पूरे ग्राम के, उस पूरे एरिया के लोगों का समूह होता था जो एक उर कहलाता था। वहीं पर सभा या महासभा की बात करें तो ये मुख्य रूप से उस जगह के जो उच्च वर्ग के ब्राह्मण वर्ग के लोग होते थे उनका समूह कहलाता था। तो कहीं ना कहीं उर में संख्या ज्यादा होगी लेकिन इसकी वैल्यू कम होगी, वहीं ना वहीं सभा और महासभा जो है उसमें संख्या कम होगी लेकिन ब्राह्मणों का वर्चस्व होने के चलते इनकी वैल्यू अधिक होगी। तो ये दोनों ही कथन, ये कथन आपका सही हो जाएगा कि दोनों ही चीजें सही हैं। इसके बाद महासभा नई जमीनों पर स्वामित्व के अधिकार का प्रयोग नहीं कर सकती थी। बेटा जो समय भूमि अनुदान की अगर आप बात कर ले, राजस्व के रूप में भूमि अनुदान की बात कर ले, ये बहुत तेजी चलन में था और ऐसे में ब्राह्मणों के जो अधिकार हैं वो कहीं ना कहीं अब धार्मिक राजनीतिक रूप से बढ़ते हुए आर्थिक परिप्रेक्ष्य में भी आ चुके थे। ऐसे में जो नई जमीनों का स्वामित्व है वो तो उनको मिल ही रहा था, साथ ही साथ वो अपने इन नई जमीनों पर स्वामित्व के अधिकार का प्रयोग करने में भी सक्षम थे, क्योंकि वो खुद का कर लगा सकते थे, वो खुद के कर के अनुसार वसूली भी कर सकते थे। तो इसलिए ये स्टेटमेंट जो है कि नहीं कर सकती थी, ये गलत हो जाएगा, क्योंकि ये अधिकार उनको महासभा के लोगों को दिए हुए थे। इस आधार पर अगर आप देखेंगे तो केवल पहला स्टेटमेंट यहाँ पर सही बैठ रहा है, दूसरा स्टेटमेंट बेटा आपका गलत है। तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, A is will be the right answer. ठीक है, तो ए आपका यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। अब हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर एक नए तरीके का क्वेश्चन है, हालांकि आप लोग उससे परिचित जरूर होंगे। कथन और कारण संबंधों की बात की गई है। ऐसे क्वेश्चन UPSC में आपको प्रीलिम्स में कई बार देखने को मिल भी जाते हैं। कथन ए कह रहा है महमूद गजनवी ने भारत पर सत्रह बार आक्रमण किया। तो महमूद गजनवी के बारे में आई होप आप सभी लोग परिचित होंगे। लगभग एक हजार ईस्वी के बाद से जो है महमूद गजनवी का भारत पर आक्रमण होता हुआ दिखाई पड़ता है और अगले अगले दो से तीन दशकों के बीच वो लगभग सत्रह बार के आसपास भारत पर अलग-अलग आक्रमण करता है। इनमें सबसे फेमस आक्रमण एक सौ अठारह ईस्वी के आसपास कन्नौज और मथुरा पर किया जाता है और इसी के साथ साथ एक हज़ार पच्चीस ईस्वी के आसपास उसने सोमनाथ मंदिर पर भी आक्रमण किया था और उसको दो बार लूटने का प्रयास किया था और एक हज़ार तीस ईस्वी के आसपास आते आते उसकी मृत्यु भी हो जाएगी। तो इस प्रकार से अगर हम देखें तो इससे सत्रह जो टर्म यूज किया गया वो सही यूज किया गया है, स्टेटमेंट ये सही है।
कारण कह रहा है वह भारत में स्थायी मुस्लिम शासन स्थापित करना चाहता था। तो अगर आपने महमूद गजनवी को पढ़ा होगा तो आपको अच्छे से पता होगा कि महमूद गजनवी मूल रूप से गजनी का शासक था, जिसे जो आज अफगानिस्तान में स्थित है, और वो भारत पर उसके आक्रमण के इन सत्रह तरह के आक्रमणों का जो उद्देश्य है वो मुख्य रूप से आर्थिक था, ना कि राजनीतिक। अर्थात वो इन आक्रमणों के माध्यम से ज्यादा से ज्यादा धन को लूटना चाहता था, वसूली करना, सॉरी, लूटपाट करना चाहता था और उसे वापस अपने देश गजनी ले जाना चाहता था। उसका ये उद्देश्य कतई नहीं था कि वो भारत में रहकर एक स्थायी शासन की स्थापना करेगा। आरंभिक स्तर पर देखेंगे तो मोहम्मद गौरी का भी ये उद्देश्य दिखाई नहीं पड़ता। हालांकि तराइन के युद्ध के पश्चात जब उसको पूरे दिल्ली अजमेर पर अधिकार मिल जाता है तो उसके पश्चात वो उसकी जो मंशा है बदल जाती है और वो कुतुबुद्दीन ऐबक को यहाँ का प्रशासन सौंपकर वापस लौट जाता है। तो महमूद गजनवी की अगर बात करें तो यहाँ पर ये स्टेटमेंट बेटा क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा कि स्थायी जो शब्द यूज किया गया वो गलत है और उसका उद्देश्य बिल्कुल भी स्थायी शासन स्थापित करना नहीं था। इस आधार पर कथन ए सही है, कारण जो आर है वो गलत हो गया। अगर दोनों में से एक भी गलत है तो मतलब ये दोनों सही है वाला तो आंसर होगा नहीं। अब यहाँ पर आ जाइए, कथन ए सही है और आर गलत है, आंसर आपका सी यही बन जाएगा क्योंकि यहाँ पर कारण जो आर है वो गलत दिया गया है। ठीक है, तो आंसर क्या हो गया, सी। चलिए अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं। <clears throat> महमूद गजनवी के ऊपर एक और क्वेश्चन है। महमूद गजनवी के संदर्भ में आपको निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और पहला स्टेटमेंट इसमें आपको दिया गया है, उसने 1025 ईस्वी के में सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया। मैंने जस्ट अभी लास्ट क्वेश्चन में डिस्कस किया कि किस तरह से 1025 ईस्वी के आसपास जो है उसने सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया और अगले वर्ष एक बार फिर से आक्रमण किया और ये उसे कुछ अंतिम आक्रमणों में शामिल था। इस समय अगर बात की जाए कि गुजरात का शासक कौन था सोमनाथ मंदिर के आसपास, तो भीम द्वितीय नाम यहाँ पर निकलकर सामने आता है। तो ये स्टेटमेंट आपका क्या है, सही है। वह भारत पर मुस्लिम शासन स्थापित करना चाहता था। एक बार फिर से क्वेश्चन वही लगभग लगभग चीजें नहीं है, वही आ रही हैं कि मुस्लिम शासन स्थापित करना महमूद गजनवी का लक्ष्य बिल्कुल भी नहीं था। इसके स्थान पर मोहम्मद गौरी का यह लक्ष्य जरूर मान सकते हैं, लेकिन इसका लक्ष्य ये नहीं था। इसका लक्ष्य सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ क्या था, आर्थिक था, अधिक से अधिक धन की लूटपाट करना था। तो ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। इस आधार पर आपका पहला ही स्टेटमेंट केवल सही है, A is the right answer. ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं हम लोग फटाफट। अगला क्वेश्चन आपके सामने है और तराइन के युद्ध के बारे में बात की गई है। आपको पता होना चाहिए मोहम्मद गौरी ग्यारह सौ पचहत्तर से भारत पर आक्रमण करने की योजना बना रहा था और इसके क्रम में उसने पहले मुल्तान और उसके पश्चात कई बार भारत पर आक्रमण किया। ग्यारह सौ इक्यानवे में फाइनली उसकी भिड़ंत किससे होती है, भारत में सबसे उस समय उसके प्रभावशाली शासक जो थे पृथ्वीराज चौहान, उनसे। तराइन के पहले युद्ध में वो हार जाता है, लेकिन तराइन के दूसरे युद्ध में ग्यारह सौ बानवे में वो आज जीत जाता है। और इसी तराइन युद्ध के बारे में आपसे क्वेश्चन पूछा गया कि तराइन युद्ध के संदर्भ में आपको निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। चलिए देख लेते हैं। पहला स्टेटमेंट आपसे कह रहा है द्वितीय तराइन युद्ध जो है उसके बाद तुर्क सेना ने हांसी, सरस्वती और समाना के किलों पर कब्जा कर लिया। तो कहीं ना कहीं तुर्क सेना जब जीत गई इस युद्ध में तो उसके पश्चात पृथ्वीराज चौहान को कहीं ना कहीं बंदी बना लिया गया। अब यहाँ पर इतिहासकारों के कई मत हैं कि कुछ के अनुसार वो उनको पकड़ कर गजनी ले जाया गया, कुछ के अनुसार उनको कुछ समय के लिए वहीं पर शासन करने दिया गया। ऐसे कई मत निकल कर आते हैं, लेकिन हाँ ये चीज़ें क्लियर है कि जो इस समय का इस नॉर्दर्न इंडिया के मुख्य फोर्ट थे, किले थे, जिनमें हांसी, सरस्वती और समाना के किले शामिल है, उन सभी पर तुर्क सेना का अधिकार स्थापित हो चुका था। स्टेटमेंट आपका ये सही है। सेकेंड स्टेटमेंट आपसे कह रहा है इस युद्ध के बाद पृथ्वीराज ने कुछ समय तक अजमेर में शासन किया। जैसा कि मैंने आपको बताया कि पृथ्वीराज चौहान के अंत के बारे में कई अलग-अलग अवधारणाएं हैं, लेकिन हम किताबी अवधारणाओं या साहित्यिक स्रोतों पर विचार न करें और अगर हम सिर्फ और सिर्फ पुरातात्विक स्रोतों की चर्चा करें तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि अजमेर से ग्यारह सौ बानवे के बाद के जो सिक्के हमको प्राप्त होते हैं उन सिक्कों पर एक अलग चीज दिखाई पड़ती है। वो क्या थी कि इन सिक्कों पर एक तरफ अभी भी पृथ्वीराज चौहान का चित्र बना हुआ था, उनका वर्णन किया गया था, वहीं दूसरी तरफ यहाँ पर श्री मोहम्मद साम शब्द का प्रयोग किया गया, इसका मतलब मोहम्मद गौरी है। तो ऐसे में इस आधार पर ये अवधारणा निकाली गई कि कुछ समय तक अजमेर पर पृथ्वीराज चौहान को मोहम्मद गौरी ने शासन करने दिया था। तो इस तरह से हम इस स्टेटमेंट को भी सही मान सकते हैं इस आधार पर, ठीक है। फिर मैं कहूँगा क्योंकि इस स्टेटमेंट के विवाद हो सकता है, कई अलग-अलग मत हैं, पर चूंकि एक प्रमाणित रूप से पुरातात्विक स्रोत उपलब्ध है तो ऐसे में हम इस स्टेटमेंट को गलत नहीं मान सकते। यहाँ पर पूछा गया कौन से सही है, क्योंकि एक और दो दोनों सही है तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, C will be the right answer, ठीक है। तो ये आज का इस सेशन का आपका लास्ट क्वेश्चन था। अभी हम early medieval इंडिया पे कुछ और क्वेश्चन अगर मुझे अच्छे लगेंगे तो जरूर सॉल्व करवाऊंगा आप लोगों को। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और अगले सेशन में मिलते हैं एक नए क्वेश्चंस के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए। Thank you for watching.